Hello guys, welcome back to my channel in Pooja soni ka volgs। और जो आज की होम रेमेडीज़ है, इसे राइस वाटर कहा जाता है। इसका ओरिजिनल नाम राइस वाटर है और इसे गोल्ड लिक्विड भी कहा जाता है, क्योंकि यह हमारे बालों के लिए एक तरीके से गोल्ड ही है। वो किस तरह, तो मैं आपको आगे वीडियो में डिटेल्स बता दूंगी। इस रेमेडी की स्टार्टिंग हुई थी 794 टू 1186 से। यांगलो नामक एक देश है, वहाँ पे इस रेमेडी का बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है और वहीं से इस रेमेडी की स्टार्टिंग हुई थी। ये रेमेडी दिखने में जितनी सुंदर है, वर्क भी उतना ही अच्छा करती है। ये एक जापानीज रेमेडी है और ये बहुत ही फेमस रेमेडी है और बहुत सिंपल रेमेडी है और इसमें सिर्फ हमें दो ही इंग्रेडिएंट चाहिए होंगे। तो गाइज मैं आपको बताती चलूँ कि ये रेमेडी जापान की फेमस रेमेडी क्यों है। तो आप पिक्चर में देख ही सकते हो कि जो जापान की वुमेन्स हैं उनके बाल इस रेमेडी से कितने लंबे हैं। तो चलिए बढ़ते हैं रेमेडी की ओर। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ वाइट राइस, यानी कि सफ़ेद चावल। तो यहाँ पे आपको सफ़ेद चावल ही लेने हैं, पीले चावल का यूज़ नहीं करना है, नहीं तो आपकी रेमेडी परफेक्ट नहीं बनेगी। आप वाइट राइस किसी भी ब्रांड के ले सकते हो, जो भी आपके पास अवेलेबल है। अब इन्हें एक से दो पानी से अच्छी तरीके से वॉश कर लेना है ताकि इन पर जो भी डर्ट डस्ट है वो अच्छी तरीके से रिमूव हो जाए, क्योंकि इन्हें कीड़ों से बचाने के लिए बहुत सारे केमिकल का यूज़ किया जाता है जो हमारे बालों के लिए हार्मफुल साबित हो सकता है। तो अब मैंने इन्हें दो पानी से अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप इसे एक से दो घंटे के लिए गला कर भी रख सकते हो, और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे डायरेक्टली ऐसे भी बना सकते हो। तो इसके लिए मैं एक बड़े बाउल में पानी ले रही हूँ। तो ये मैं एक्वा का पानी ले रही हूँ, आप जो भी पीने में यूज़ करते हो वही पानी का यूज़ कीजिएगा। और अब इस पानी के अंदर मैंने धुले हुए चावल डाल दिए हैं और अब इन्हें अच्छी तरीके से हाथ से मसलना है ताकि चावल में जो भी न्यूट्रिशियंस है वो पानी में आ जाए। और चावल को तब तक मसलना है जब तक कि पानी का कलर वाइट ना हो जाए। तो अब आप देख ही सकते हो मैंने चावल को अच्छी तरीके से मसल लिए हैं और पानी का कलर एकदम वाइट हो चुका है। तो इसके बाद अब हमें लेना होगा एक कांच का खाली साफ़ सुथरा जार। तो इस रेमेडी के लिए आपको कांच के जार का ही यूज़ करना है, आप इसकी जगह पर प्लास्टिक का या फिर स्टील के कंटेनर का यूज़ नहीं कर सकते हो। तो अब इस जार पर एक स्ट्रेनर लगाना है और जो हमने चावल का पानी तैयार किया था वो चावल का पानी इसके अंदर ट्रांसफ़र कर देना है। चावल हमारे बालों के लिए बहुत यूज़फुल होते हैं। चावल में starch, amino acid, vitamin A, vitamin C, iron, fibre बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे बालों के लिए बहुत ही यूज़फुल होता है। तो अब मैं इसके अंदर ऐड करने वाली हूँ ऑरेंज पिल, यानी कि संतरे के छिलके। जापान की जो वुमेन्स है वो ऑरेंज के छिलकों की जगह पर पोमेलो नामक एक फ्रूट होता है उसके छिलकों का यूज़ करती थी, पर हमारे पास पोमेलो फ्रूट अवेलेबल नहीं है तो हम इसकी जगह पर ऑरेंज के छिलकों का यूज़ करेंगे। अगर आपके पास ऑरेंज के छिलके भी अवेलेबल नहीं है तो आप इसकी जगह पर नींबू के छिलकों का भी यूज़ कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी राइस में दो ऑरेंज के छिलकों का यूज़ किया है, यानी कि मैंने एक कटोरी राइस लिए थे और दो ऑरेंज के छिलके लिए हैं। तो अब हमें इन चावलों को फिर से वॉश करना है, इसमें फिर से पानी ऐड करना है और जिस तरह हमने पहले चावलों को वॉश किए थे उसी तरह इन्हें फिर से मसल मसल कर अच्छी तरीके से वॉश कर लेना है। और जो चावल का पानी है वो अच्छी तरीके से वाइट हो जाए तो फिर इसे कांच के जार में ट्रांसफ़र कर देना है। तो अब मैंने चावलों को तीन से चार पानी से अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है और स्ट्रेनर की मदद से इसे अच्छे तरीके से स्ट्रेन भी कर लिया है। तो गाइस आप देख ही सकते हो, हमने एक कटोरी राइस से एक जार भर के राइस वाटर बनाकर तैयार कर लिया है। और ये जो बाकी के चावल बचे हुए हैं, आप इन्हें सुखा करके मिक्सी में ग्राइंड करके इसका आटा बनाकर आप इसे स्क्रब की तरह यूज़ कर सकते हो। तो गाइस अब हमारा राइस वाटर बनकर के तैयार है। तो अब हमें इसे फर्मेंटेशन के लिए रखना है। तो इसके पहले मैं आपको इसकी सेल्फ लाइफ के बारे में बता देती हूँ। तो इसकी सेल्फ लाइफ है वन वीक, यानी कि एक हफ्ता। तो आप इसे एक हफ्ते के लिए स्टोर करके रख सकते हो। एक हफ्ते के बाद आपको इसे दोबारा से बनाना होगा। और जैसा कि अभी गर्मियाँ स्टार्ट हो रही है तो गर्मियों में आप इसे तीन से चार दिन के लिए ही यूज़ कर सकते हो। तो अब हमें इसे अच्छी तरीके से कवर कर देना है, यानी कि इसका ढक्कन लगा देना है। तो मैं आपको इसे एक बार फिर से दिखा देती हूँ। बनने के बाद ये इस तरीके से दूधिया कलर में दिखेगा। तो गाइस आप जो ये नेल आर्ट देख रहे हो, इसकी वीडियो मैं पहले ही बना करके अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आपको नेल आर्ट देखना है तो आप मेरे चैनल पर जा कर के वीडियो देख सकते हो। तो अब हमें इस राइस वाटर को एक से दो दिन के लिए फर्मेंटेशन के लिए रख देना है। और गाइस ध्यान रखें, आप इसे ज़्यादा हाथ न लगाएं, इसका बार बार ढक्कन न खोलें। मेरा कहने का मतलब है कि आप इसे एक सेफ जगह पर रख दें जहाँ पर अंधेरा हो और एक से दो दिन के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दें। तो गाइस अब दो दिन हो चुके हैं, अब हम इसे चेक करते हैं कि इसकी कंडीशन क्या है। तो आप देख ही सकते हो इसका कलर बिल्कुल चेंज है, यानी कि हमारा राइस वाटर बन करके तैयार है। और आप देख ही सकते हो ऑरेंज के जो पिल्स हैं इनका भी कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। तो अब मैं इसकी कंसिस्टेंसी चेक करने के लिए इसका लीड हटा रही हूँ। और जब आप इसका लीड हटाएंगे तो इसमें से ऑरेंज के छिलकों की बहुत अच्छी महक आएगी। तो आप देख ही सकते हो गाइस कि ऑरेंज के जो छिलके हैं इनका कलर बिल्कुल चेंज है और छिलकों पर राइस वाटर जम चुका है। और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख ही सकते हो, ये थोड़ा गाढ़ा हो चुका है। अब हमें राइस वाटर को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है और अब हमें इसे स्ट्रेन कर लेना है ताकि इसके जो छोटे-छोटे कण हैं वो हमारे बालों में ना अटके। और आपको जितना चाहिए आप उतना ही लें, बाकी फिर से इसे स्टोर करके रख दें। और ये जो ऑरेंज के छिलके हैं ये वापस से कांच के जार में डाल दें और इसे पैक करके फिर से सेफ जगह पर रख दें। अब मैं आपको बता देती हूँ कि इसका यूज़ किस तरीके से करना है। अब आप इस राइस वाटर को एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लें ताकि आप इसमें अपने सिर को अच्छी तरीके से वॉश कर सकें। तो गाइस राइस वाटर रेमेडी करने से पहले आपको अपने बालों को शैम्पू कर लेना है। शैम्पू करने के बाद ही आपको राइस वाटर रेमेडी करना है। सबसे पहले आपको अपने बालों को राइस वाटर में हल्का हल्का डीप करना है।
इसके बाद आप एक छोटी कटोरी की मदद से राइस वाटर को अपने सिर पर थोड़ा थोड़ा करके डालते जाइए। जब आप इसे पाँच से छः बार डालेंगे तब आपको इसके रिज़ल्ट खुद ही देखने को मिलेंगे। आपके बाल इतने सॉफ्ट silky हो चुके होंगे कि जैसे आप कंडीशनर कर रहे हो। आप इस रेमेडी को बाथरूम में या सिंक में ही कीजिए ताकि ज़्यादा रायता नहीं फैले। मुझे आपको दिखाना था इसलिए मैं ऐसे करके दिखा रही हूँ। राइस वाटर रेमेडी करने के बाद आपको अपने बालों का जूड़ा बना करके पंद्रह से बीस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। पंद्रह से बीस मिनट के बाद आपको अपने बालों को साफ़ पानी से वॉश कर लेना है। तो गाइज़ अब आप बालों को वॉश करने के बाद के रिज़ल्ट देख ही सकते हो। तो गाइज़ अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से जाएँ और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बेल को दबाना ना भूलें। और अगर आप इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहते हो तो कर सकते हो। ओके गाइज़ फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इस तरह, तब तक के लिए बाय बाय।